नमस्कार आपका नाम क्या है आनंद बर्मा आनंद बर्मा आप कहां के रहने वाले हैं मुसहा ग्राम के रहने वाले जिला बस्ती तो अनंद जी अभी आप कहां पर है इसमय है मालूणी में मालूणी में मालूणी में मुंबई महाराष्ट में ठीक है आप कि दिने टायम से रह रहे हैं बस तुर मुंबही को टीक है तो आपको मुंबई में कौन-कौन रहते हैं इस एक छोटा तो आप मुंबई आये हैं मतब कुछ करने के लिए आपकी पढ़ाई चल रही अभी तो आप यहां पर घूमने के लिए मुंबई तो आपके चाचा लोग का सहयोग रहता है आपके परत पूरा अच्छा होना जैसे आपका ध्यान रखते हो आपका मतलब सपोर्ट है मतलब तो आप घूमने के लिए मुंबई आये हैं तो और आपके आगे मतलब सोचन लाइफ में क्या तैयारी है पढ़ाई के बाद कि आपकी जो सोच है तो आपकी चाहते हैं कि आपकी कोसिस मत पूरी होनी चाहिए क्योंकि मेहनत आपको करना होगा तो अभी आपके मुंबई में मतब कहां कहींगे गुमने के लिए कि नहीं मतब जो धार्मिक अस्थाल वहां पे आपने घूम लिया मुंबई आपको कैसा लगा तो अभी जैसे मुंबई में घूमने के लिए जगा है अभी तो आपको मालूम होगा मतब जैसे गेट्वाइफ इंडिया हो गया या जुह हो गया या सिद्धी विनायक हो गया बहुत सारे टेंपल्स हैं या गेट्वाइफ इंडिया से जाएंगे एलेफेंटा के गुफाये हैं तो अभी इस समय तो कोबीट का सत्चला जिसे हम लोग करोना वैक्ति जैसे महा अब जाहते हैं मतलब की शोशल डिस्टेंसिंग हो जादा मतलब सोर स्राबागर्दी नहीं होनी चाहिए तो बाकी आपका मतलब गाउं में बाकी घर पे कौन-कौन है आपके हमारे पापा है अमी है बाबा है बाबा चोटे बहुँ बाबा लगते हैं और चोटा भाई है ल दो वृपा का यह चीज पूछना चाहता है अपको मुंबई के पेछा में क्या फ्रक लगा आपको गाउं वेतर लग रहा है या पर एक तरह करते हैं को स्थीक्ट तो आपको क्या लगता मतब आने वाले समय पे इन फ्यूचर में मतब गाउं का कुछ हो सकता है तरक्की या नहीं होगा करक्ट है तो आपको अभी पहले क्या हम 10 साल के बैक में जाते हैं अवाज के टाइम पर देख रहे हैं तो मतब गाउं में कुछ बदला हो है कि नहीं है गाउं में बदलाव होते हैं इसे अपने इस्थित के अंतार पहले कोई जिसका चपड़ा था उसका भी बिल्डिंग मतब इस चीज़ पर सरकार ध्यान दे रही है उत्तर प्रदेश में ठीक करक्ट है और वहां पर सुब्धाएं हैं जैसे में प्राथ्मिक स्वास्केंद् प्राइब अगर ऊपना सब्सक्राइब कर जोज है पर शोटक है छोटे संहे पर सबसित हैं कि हम कई मतलब आपका सोच ऐसा है कि मतलब आज की टाइम पे सरकार अपनी उत्तर प्रदेश में ध्यान दे रही है और पढ़ने लिखने का भी सबको चांस मिल ला है उनको खाली अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए जो उनका सोच होगा विद्याले भी है हास्पिटल भी है पढ़ने की उमर होते हैं तो पढ़ने का जिप्यासु नहीं होता है तो बाद में सोचना हो जाता है तो आनज जी आपके पिता जी क्या करते हैं लाइसी एजंट है मतलब वो बीमा सलहकार है मतलब लोगों को मतलब बीमा के सब्रोका कश होगा दो भी करतेते हैं तो खेटी में आज यह आपको मालू है मैं उत्तर प्रडेशन सब्सक्राइब करते हैं even धे इस अपना किरसी का हिंद्धर में पhan Tin पर्देश में घंग भूणी सब्सक्राइब करते हैं कि ही जमें परकार की इती है। और बाकि आपको तो मुंबई में अभी आप है ना अभी मुंबई में हैं और बाकि मम्मी भाई वाई सब तो चोटे भाई हैं हमसे जो माजिल है तो आपके चाचा जी जो मुंबई में रहते हैं मुंबई में क्या करते हैं शूटिंग में मतलब फिल्म इंडिश्टी में फोकस का काम करते हैं और चोटे ले चाचा के नाम के बोले यस्वंत कुमार बर्मा बाकि सब अच्छा लग रहा ना मुंबई आपको मुंबई तो माया की नगरी आपको मालू है होगा तो तो और आगे कुछ बोलना चाहेंगे आगे क्या बोलना है जो हो गया अच्छा जैसे अपने गाउं में सरकार है तो सरकार जिस हिसाब से कार कर रही है लोगों को सही लग रहा लेकिन क्या चीज़े अपने को वेसिक चीज़े और क्या जरूरत है सरकार को सब्सक़्ी कर पाएगी करता करूंकि किसी जरूरत है इसलों क्ति साबित किया जाए कि सब्सक्राइब देखेगा जिसके लिए जादे पेच्छाओंगे वही काम होगा ठीक है ठीक है तबाए ओके नवास्काइब